अभी YouTube पर क्या हो रहा है पता है? जितने भी छोटे छोटे चैनल है उसको टारगेट किया जा रहा है और उस चैनल को हैक कर लिया जा रहा है। अगर आप चाहते हो कि आप उस कैटेगरी में शामिल ना हो, मतलब कि आपका जो चैनल है वो हैक ना हो, आपकी मेहनत पर पानी ना फिरे, तो आज मैं आपको जो गलती बताऊंगा आप अपने चैनल पर देख लेना कि अगर आपने वो गलती अपने चैनल पर करके रखा है तो आज नहीं तो कल आपका भी चैनल हैक होगा। वीडियो को लास्ट तक देखना बिना स्किप किए हुए। अगर आप वो गलती किए हो तो आप उस गलती को जरूर सुधारना, नहीं तो आपने जितना भी मेहनत किया है अपने चैनल पर सारा पानी फिर जाएगा। ठीक है, वीडियो को लास्ट तक देखना, मैं बार बार कह रहा हूं बिना स्किप किए हुए। चलिए मैं आपको बताता हूं कि कौन सा वो चीज है जो कि आपको अपने चैनल पर कभी जीवन में नहीं करना है और क्या करना है वो सब कुछ मैं आपको बताऊंगा। देखिए यहां पर अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ठीक है, अब यहां पर आपको क्या करना है, सबसे पहले जिस फोन में आपका चैनल है उस फोन में सेटिंग को ओपन कर लो। फोन का जो सेटिंग होता है उसे आप बस ओपन कर लो और उसके बाद यहां पर नीचे आओगे तो नीचे में आपको एक गूगल का ऑप्शन मिलेगा, बस आपको गूगल पर क्लिक कर देना है। उसके बाद मैनेज योर गूगल अकाउंट पर यहां पर ऊपर में आपको क्लिक कर देना है। अब यहां पर कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब यहां पर ध्यान देना है आपको पर्सनल इन्फो, यहां पर आप देख सकते हो सेकेंड नंबर पर है, पर्सनल इन्फो में आना है और उसके बाद यहां पर सारा कुछ देख लेना है। अब यहां पर नीचे आएंगे और सबसे पहला जो आपको काम करना है इसके अंदर आपको अपना जीमेल का पासवर्ड चेंज करना होगा। जी हाँ, जिस जीमेल से आपका YouTube चैनल है उसका पासवर्ड आपको चेंज करना होगा और स्ट्रॉन्ग पासवर्ड बनाना होगा। मैंने कई लोगों को देखा है कि पासवर्ड में अपना मोबाइल नंबर, अपना नाम और अपना नाम मोबाइल नंबर दोनों साथ में ऐसे पासवर्ड बना लेते हैं, लेकिन आपको ऐसा पासवर्ड नहीं रखना है। देखिए आपको क्या करना है, मैं यहाँ पर आपको एक एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर दिखा देता हूं। आपको कैपिटल लेटर, स्मॉल लेटर और साथ में यहाँ पर स्पेशल कैरेक्टर जो है वो आपको लगाना है और ये सबको लगाने के बाद आपको एक छोटा सा पासवर्ड क्रिएट करना होगा और वो भी स्ट्रॉन्ग पासवर्ड। और यहां पर बस आपको क्या करना है, इस पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद यहां पर आपका देख सकते हो यहां पर लोडिंग ले रहा है और यहां पर कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे और अपना पासवर्ड जो है वो इसके अंदर आपको आकर चेंज कर लेना है। ये पहला हो गया। और दूसरा आपको क्या करना है, यहां पर आना है, यहां पर देखिए यहां पर साइड में आएंगे तो यहां पर आपको एक मिलेगा सिक्योरिटी का ऑप्शन। सिंपल आपको सिक्योरिटी पर क्लिक कर देना है।
ये आप लोग देख सकते हो you have security recommendation बता रहा है। तो आपको क्या करना है, प्रोटेक्ट योर अकाउंट पर आपको क्लिक कर देना है। अब जैसे आप इस पर क्लिक करोगे यहां पर आप लोग देख सकते हो कि add ways to verify it's you. यहां पर आपको अपना नंबर इसके अंदर जो है वो वेरीफाई करना होगा और साथ में एक ईमेल, और ईमेल ऐसा नहीं कि जो जीमेल से आपका चैनल है वो जीमेल नहीं डालना है, कोई अलग से जीमेल डाल देना है। जैसे कि आप अपने बहन का डाल सकते हो, अपने भाई का डाल सकते हो, मॉम डैड का, किसी का भी डाल सकते हो, अपना वही जीमेल नहीं डालना है। तो अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, फोन नंबर ऐड यहाँ पर इस पर क्लिक कर देंगे और क्लिक करने के बाद भाई साहब यहाँ पर कंटिन्यू पर आपको क्लिक कर देना है। अब जैसी करोगे यहाँ पर आपका स्क्रीन पासवर्ड मांगेगा, सिंपल आपको इस, उसे डाल देना है और यहाँ पर अपना पासवर्ड डाल देना है। जो भी आपका जीमेल का पासवर्ड है, जीमेल आपने जो पासवर्ड चेंज किया है वो पासवर्ड यहाँ पर आपको डाल देना है। मैंने यहाँ पर अपना पासवर्ड डाल दिया, सिंपल यहाँ से नेक्स्ट पर हम क्लिक कर देंगे और क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हो लोडिंग ले रहा है। अब यहाँ पर क्या करना है, आपको वो मोबाइल नंबर डाल देना है, ठीक है। आपके फोन में जो मोबाइल नंबर है वो मोबाइल नंबर डालना है और वो हमेशा चालू रहना चाहिए, ठीक है। अगर बाई चांस अगर कभी वो बंद हो जाएगा ना तो आप अपने जीमेल को जो वो रिकवर भी नहीं कर पाओगे। तो इसी वजह से मैं कह रहा हूं यहाँ पर आपको वो मोबाइल नंबर डाल देना है। अब बस यहाँ पर आपको क्या करना है, नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है और आपके नंबर पर एक ओटीपी आएगा जिसे आपको डालकर और यहाँ पर इसे वेरीफाई कर लेना है। देख सकते हो इंटर द कोड, बस यहाँ पर आपके सामने एक ओटीपी आ जाएगा। जैसे कि यहाँ पर है seven eight zero three three three, यहाँ पर डाल देंगे seven eight zero three three three. यहाँ पर सिंपल हम नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे और ये मेरा जो मोबाइल नंबर है इस जीमेल आईडी में ऐड हो जाएगा। सिंपल यहाँ से डन पर हम क्लिक कर देंगे और डन पर क्लिक करने के बाद ये आप लोग देख सकते हो हो चुका है। अब सिंपल यहाँ पर बैक करेंगे, बैक करने के बाद ये हमारा मोबाइल नंबर इसके अंदर ऐड हो जाएगा। अब उसके बाद यहाँ पर ध्यान दीजिए आपको क्या करना है, टू स्टेप वेरिफिकेशन जो है ये आपको लगाना काफी ज्यादा जरूरी है। ये मेन पार्ट है जो कि हमारा जो चैनल है वो कभी हैक ना हो। तो यहाँ पर आपको टू स्टेप वेरिफिकेशन बिल्कुल कंपलसरी है लगाना, नहीं तो आपका जो चैनल है वो मोनेटाइज भी नहीं होगा। अब तो YouTube ऐसा भी ऐसा कर दिया है कि टू स्टेप वेरिफिकेशन अगर ऑन नहीं रहेगा तो आपका जो चैनल है वो मोनेटाइज भी नहीं होगा। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, टू स्टेप वेरिफिकेशन क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद यहाँ पर गेट स्टार्टेड पर आपको क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हो लोडिंग ले रहा है। सिंपल कंटिन्यू पर हम क्लिक करेंगे और कंटिन्यू करने के बाद यहाँ पर स्क्रीन पासवर्ड हम डाल देंगे, स्क्रीन लॉक पासवर्ड, ठीक है, अपना फिंगरप्रिंट जो भी है आपका पैटर्न जो भी है वो आप डाल देना। और उसके बाद यहाँ पर कंटिन्यू पर हम क्लिक करेंगे। कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद ऑटोमेटिक यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर आ जाएगा। बस यहाँ पर मोबाइल नंबर यहाँ पर आपको कर देना है। उसके बाद सेंड पर आपको क्लिक कर देना है। अब जैसे ही आप सेंड पर क्लिक करोगे आपके नंबर पर एक ओटीपी आएगा, जिस ओटीपी को यहाँ पर आपको डाल देना है। जैसे कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हो six eight four eight eight five, six eight four eight, six eight four eight eight five. अब उसके बाद यहाँ पर क्या करेंगे, सिंपल हम नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर हो चुका है। यहाँ पर आप क्या करेंगे, टर्न ऑन पर क्लिक कर देंगे। अब जैसे टर्न ऑन हम क्लिक करेंगे हमारा जो टू स्टेप वेरिफिकेशन है वो कंप्लीट हो जाएगा। यहाँ पर देखिए कंप्लीट हो गया है। सिंपल बैक कर कर मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर देखिए ये आपका जो है वो कंप्लीट हो चुका है। अब उसके बाद इसी के अंदर आपको मिलता है बैकअप कोड। बैकअप कोड दोस्तों यहाँ पर एक चीज मैं आपको बता देता हूं, जैसे कि अगर मान लीजिए कि आपका जिस फोन में चैनल है वो फोन ही अगर गुम हो जाता है या फिर भुला जाता है, ठीक है, या फिर कोई चोर चोरी कर लेता है, तो उस वक्त आप अपने चैनल को कैसे रिकवर करोगे। उसके लिए दोस्तों यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है बैकअप कोड। बैकअप कोड पर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। यहाँ पर बैकअप कोड पर आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको गेट बैकअप कोड पर आपको क्लिक कर देना है। अब जैसे आप इस पर क्लिक करोगे दोस्तों यहाँ पर आपके सामने 10 कोड आ जाएगा, जिसे आप कहीं पर अपने डायरी वगैरह पर लिखकर या फिर आप प्रिंट आउट निकलवा कर आप इसे संभाल कर रख, रखना आपको रखना है। जैसे कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हो प्रिंट कोड है, यहाँ पर डाउनलोड कोड है। अगर आप डाउनलोड करना चाहो तो यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो, ये डाउनलोड हो जाएगा। यहाँ पर देखिए ये डाउनलोड हो जाएगा। इसे आप संभाल कर अपने पास कहीं पर भी लिख लो, नोट में रख लो, यहाँ पर कहीं पर भी रख लो। आप अपने मतलब कि ऐसा नहीं कि सिर्फ मोबाइल में ही रखना है। मान लो कि अगर मोबाइल कहीं चोरी हो गया, कहीं गुम हो गया, तो उस वक्त आप क्या करोगे। तो इसी वजह से मैं कह रहा हूं कि आप कहीं दीवार वगैरह पर लिख लो या फिर कहीं डायरी पर लिख लो, आपके पास होना चाहिए ये कोड, ठीक है। अगर मोबाइल गुम हो जाता है फिर भी आप अपना आईडी जो है वो रिकवर कर सकते हो। अब सिंपल हम बैक करेंगे। बैक करने के बाद यहाँ पर अगला जो काम है सिक्योरिटी की। सिक्योरिटी की के लिए यहाँ पर एक आता है, की आता है, पाँच छह हजार का मिलता है। तो ये अभी मतलब जरूरी नहीं है, जब आपका चैनल बड़ा हो जाएगा ना तब आप उस, उसे खरीद कर आप इसमें जो वो ऐड कर लेना। आप सिंपल बैक करते हैं। बैक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हो टू स्टेप वेरिफिकेशन हो चुका है। अब उसके बाद पास की यहाँ पर मैंने एक बनाकर रखा है, तो आप भी अपना पास की एक बना लेना। जिस तरह से यहाँ पर मैंने बनाया है पास की, उस तरह से आप यहाँ पर पास की बनाना। देखा यहाँ पर क्रिएट ए पास की यहाँ पर मैंने एक बना कर रखा है। बस आपको इस पर क्लिक करना है, क्रिएट ए पास की, बस आपको इस पर आपका पास की बन जाएगा। जैसे कि आपका जो है लॉगिन करते वक्त इसी मोबाइल में अगर लॉगिन करोगे ना तो उस वक्त आपका सिर्फ अपना स्क्रीन लॉक डालोगे तो ही आपका लॉगिन हो जाएगा, आपको पासवर्ड वगैरह डालने की जरूरत नहीं पड़ेगी। उसके बाद यहाँ पर पासवर्ड चेंज हो जाएगा, यहाँ पर गूगल प्रमोट हो गया, यहाँ पर टू स्टेप वेरिफिकेशन, यहाँ पर ये भी कंप्लीट हो चुका है। अब यहाँ पर है रिकवरी ईमेल। रिकवरी ईमेल यहाँ पर आपको इस पर क्लिक कर देना है। रिकवरी ईमेल पर आपको क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको अपना एक दूसरा ईमेल डाल देना होगा। ऐसा नहीं कि मतलब कि आप अपना यही ईमेल जो कि आपके इस ईमेल से चैनल है वही ईमेल नहीं डालना है। आप अपने किसी भाई का, बहन का या फिर घर में मॉम डैड का किसी का भी यहाँ पर डाल सकते हो, ताकि आपका फोन गुम हो जाए तो आप उसे रिकवर कर सको, या फिर आप अपना आईडी भूल जाओ तो उसे भी आप रिकवर कर सको, पासवर्ड भूल जाओ तो रिकवर कर सको। तो उस काम में आता है। तो यहाँ पर चलिए मैं डाल देता हूँ, जैसे कि यहाँ, यहाँ पर देखिए ज्योति सोनी छियासी निन्यानवे at the rate Gmail dot com, ठीक है। अब यहाँ पर आ चुका है, सिंपल नेक्स्ट पर हम क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर वेरिफिकेशन कोड, उस ईमेल पर एक कोड आएगा, बस आपको यहाँ पर उस कोड को यहाँ पर डाल देना होगा। Two seven five two seven seven, two seven five two seven seven, two seven five two seven seven. यहाँ पर वेरीफाई पर हम क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि जो जीमेल है वो यहाँ पर ऐड हो चुका है। सिंपल बैक करेंगे, बैक करने के बाद यहाँ पर देखो रिकवरी ईमेल जो है वो ऐड हो चुका है। अब यहाँ पर बैकअप कोड जो मैंने आपको बताया था वो यहाँ पर आपको कर लेना है। उसके बाद सिक्योरिटी की जो है ये मैंने आपको बताया कि एक की आता है अमेज़न पर मिलता है, वो मैं आपको कभी दिखा दूंगा, वही की से मतलब कि होता है, ठीक है। अब यहाँ पर आपको नेक्स्ट आना है, यहाँ पर backup to step verification phone. अब जैसे कि क्या होता है कि मान लीजिए कि आपका फोन कहीं गुम वगैरह हो गया और उस वक्त मान लीजिए कि आपका जो नंबर है वो इसी में है और वो नंबर मान लीजिए कि मोबाइल ही गुम हो गया और कभी मुझे जल्दी जल्दी में मुझे दूसरा मोबाइल में अपने उस चैनल वाले आईडी को मतलब ऐड करना है, मतलब लॉगिन करना है, तो उस वक्त आप कैसे कर पाओगे? तो उसके लिए दोस्तों यहाँ पर आपको backup to step verification phone पर आपको क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद यहाँ पर कुछ इस तरह से आएगा। और ये क्या है ध्यान देना, ये तो मैंने आपको टू स्टेप वेरिफिकेशन बताया था। अब यहाँ पर two step verification add backup के लिए ये बस आपको इस पर क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको उसका नंबर डालना है, जैसे कि घर में भाई बहन का या फिर मॉम डैड का, किसी का भी डालना है, लेकिन अपना नहीं डालना है। जैसे कि इस मोबाइल में जितना भी नंबर हो उस नंबर, उस मोबाइल का नंबर नहीं डालना है, ठीक है। अगर मान लो कि इस इस फोन में दो आपका नंबर है, एक जियो का है एक एयरटेल का है, तो आपने एक नंबर को डाला है एक वेरिफिकेशन में, एक जो टू स्टेप वेरिफिकेशन है एक डाला और दूसरा जो डाला है वो डालना नहीं है, ठीक है। आपको अपने मॉम डैड का या फिर भाई बहन का यहाँ पर डालना है और डालने के बाद कुछ इस तरह से मतलब कि आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है और उसको नंबर पर एक ओटीपी जाएगा, बस यहाँ पर डालकर और उसको वेरीफाई कर लेना होगा, ठीक है। अब यही था, यहाँ पर देखिए ये हो गया और यहाँ पर सिक्योरिटी की जैसे कि मैंने आपको बताया। अब यहाँ पर नेक्स्ट आपको दोस्तों एक चीज आपको और ध्यान देना है, ये आप देख सकते हो enhanced safe browsing for your account, ये भी आपको ऑन करना काफी ज्यादा जरूरी है। बस यहाँ पर आओ, इसे ऑन कर दो, यहाँ पर टर्न ऑन कर दो। और अगर आप अपने क्रोम ब्राउजर में कोई भी गलत गलत वेबसाइट पर चले जाते हो, कोई भी कुछ भी सर्च कर लेते हो, तो उस वक्त भी आ, होता है क्या कि मतलब कि कोई गलत गलत वेबसाइट रहता है जो कि आपकी डेटा को कलेक्ट कर लेता है और बाद में आपके चैनल को हैक करने लगता है। तो उस वजह से यहाँ पर सेफ ब्राउजिंग है, इनहेंस सेफ ब्राउजिंग है, नया आया है, तो आप इसे ऑन कर लेना। और दोस्तों इसके अंदर आपको एक चीज का और ध्यान देना होगा, यहाँ पर मैनेज थर्ड पार्टी एक्सेस। अब यहाँ पर आपको देख लेना है कि जिस जीमेल आईडी से आपका चैनल है उस जीमेल पर कितने सारे एप्लीकेशन साइन इन है। तो जैसे कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हो इस जीमेल से मेरा भीड़ I Q four YouTube है, तो ये ट्रस्टेड एप्लीकेशन है तो इससे कोई दिक्कत नहीं है। व्हाट्सअप मैसेंजर है तो ये भी ट्रस्टेड है तो इससे भी कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन आप अपने फोन में देख लेना कि कोई विदाउट ट्रस्टेड कोई ऐसा एप्लीकेशन को आपने परमिशन देकर रखा है अपने जीमेल को, जो कि बाद में वो आपको हानि पहुंचा सके, तो ऐसे एप्लीकेशन को यहां से बस आपको रिमूव करना है। रिमूव एक्सेस कर दोगे तो उस एप्लीकेशन से आपका जीमेल का एक्सेस हट जाएगा। दोस्तों जो जो मैंने आपको सेटिंग बताया जरूर अपने चैनल के अंदर कर लेना, नहीं तो बाद में भाई साहब पछताना पड़ेगा। अभी क्या हो रहा है कि बहुत लोगों के साथ ऐसा जो है वो फिशिंग कांड हो रहा है, जो कि उनका जो चैनल है वो हैक कर दिया जा रहा है। तो यहाँ पर आप अपने चैनल को बिल्कुल सिक्योर कर कर रख सकते हो, जो जो मैंने आपको सेटिंग बताया है। कैसा लगा है सेटिंग मुझे आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। और हाँ, अगर इससे रिलेटेड कोई और भी क्वेश्चन रह गया होगा आपके माइंड में तो आप मुझे Instagram पर डीएम कर सकते हो। बाकी इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन दबाकर ऑल पे सेट कर लेना। मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।